नमस्कार साथियों, मैं अभिनय दीक्षित आप सभी का agriculture & GK के इस ऑफिशियल प्लेटफॉर्म पे हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी लोगों से बात करने वाला हूं दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर में जो यूनिवर्सिटी पड़ती है आपकी, इसमें MSc Agriculture entrance exam के बारे में। आप सभी को पता होगा जो आपका ये यूनिवर्सिटी है इसमें एडमिशन के लिए एंट्रेंस एग्ज़ाम के बारे में इंफॉर्मेशन बुलेटिन आ चुका है और आपका एग्ज़ाम डेट भी आ चुकी है। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन बताऊंगा कि आपका यहाँ पे कौन-कौन कोर्सेज में MSc Agriculture वाले कोर्सेज अवेलेबल हैं। इसके अलावा आपका जो लोग फिशरीज साइंस से हैं, फॉरेस्ट्री, आपका Food Technology से हैं, उनके लिए भी यहाँ पे कोर्सेज अवेलेबल हैं। तो जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से कि आप इसमें एडमिशन कैसे पा सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को और आपका बात कर लेते हैं एडमिशन प्रोसेस के बारे में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आपका इंफॉर्मेशन बुलेटिन है DDU Gorakhpur university का। इसको नैक से ए प्लस प्लस ग्रेड मिला है, तो काफ़ी अच्छी यूनिवर्सिटी है आपकी ये, और ये पड़ती है गोरखपुर में। इसमें आप किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो एमएससी के लिए। MSc Agriculture यहाँ से आप कर सकते हैं, किसी भी स्टेट से, ऑल इंडिया वाले यहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और आपका बात कर लेते हैं कि यहाँ पे कौन-कौन से कोर्सेज अवेलेबल हैं, क्या इसमें सिलेक्शन का प्रोसेस रहता है, कैसे इसमें एडमिशन आप पा सकते हैं। ये आपका कैंपस है, इसको आप देख सकते हैं। ये आपका कैंपस है यूनिवर्सिटी का। कुछ आपकी यूनिवर्सिटी ऐसी दिखती है बाहर से। देखिए जो आपका MSc Agriculture है इसमें एडमिशन पाने के लिए आपको एंट्रेंस एग्जाम देना होगा। एंट्रेंस एग्जाम में आपका जो है 100 क्वेश्चन आता है। 100 क्वेश्चन जो आपका होता है वो एग्रीकल्चर का रहेगा। अगर मान लो आप MSc Agriculture में चाहते हैं एडमिशन तो आपके पेपर में 100 क्वेश्चन एग्रीकल्चर से आएगा और आपका वो क्वेश्चन का आपका एग्जाम होगा। एग्जाम को देने के बाद आपकी रैंक आएगी और रैंक के बेसिस पे फिर आपकी काउंसलिंग होगी और आपका फाइनल सिलेक्शन यहाँ पे होगा, आपको एडमिशन मिलेगा। तो बात कर लेते हैं यहाँ पे कौन-कौन से कोर्सेज अवेलेबल हैं एंट्रेंस के लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आपका लिखा हुआ है डी नंबर पे programmes in allied colleges MSc Agriculture. MSc Agriculture में बेसिकली यहाँ पे आपका horticulture, agronomy, economics, entomology, agriculture extension, genetics, plant breeding जैसे कोर्सेज अवेलेबल हैं। इसके अलावा अगर बात की जाए एग्रीकल्चर के एलाइड कोर्सेज की तो यहाँ पे आप जो है एमएससी इन्वायरमेंटल साइंस भी कर सकते हैं यहाँ से।
जो आपका फिशरीज साइंस वाले हैं उनके लिए एमएससी एक्वाकल्चर भी यहाँ पर अवेलेबल है, एमएससी बायोटेक्नोलॉजी भी यहाँ पर अवेलेबल है, एमए और एमएससी होम साइंस भी यहाँ पर अवेलेबल है। इसमें आपका होम साइंस की अगर बात की जाए तो रिसोर्स मैनेजमेंट हो गया, फूड एंड न्यूट्रिशन हो गया और क्लोथिंग एंड टेक्सटाइल, ये कोर्सेज यहाँ पर अवेलेबल हैं। इसके अलावा आपका एमएससी माइक्रोबायोलॉजी अवेलेबल है और जो MSc Agriculture है इसमें जो डिपार्टमेंट है वो मैंने आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। फिर आपका यहाँ पे जो है एमएससी Food Technology कोर्स भी अवेलेबल है। तो ये जो आपके एग्रीकल्चर और एलाइड कोर्सेज हैं जो यहाँ पे अवेलेबल हैं मैं आपको इसमें बता दिया हूँ। इसके अलावा इसके बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन आप इसकी वेबसाइट पे जाकर के ले सकते हैं। एंट्रेंस एग्जाम कैसे होता है मैं आपको बता चुका हूँ ऑलरेडी। यहाँ पे आपका सौ क्वेश्चन आता है, जिस भी स्ट्रीम से आप अप्लाई करेंगे उसके क्वेश्चन देखने को मिलेंगे एंट्रेंस एग्जाम में। इसके अलावा एंट्रेंस एग्जाम के बाद आपका रैंक वगैरह आएगा और फिर आपका यहाँ पे एडमिशन होगा। अगर बात की जाए इंपॉर्टेंट डेट्स की तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स जो आपकी दी हुई हैं। जो इसमें ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो उनतीस अप्रैल से स्टार्ट हो गए थे। उनतीस अप्रैल से आपका जो है बाईस मई बाईस मई तक इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। उनतीस अप्रैल से बाईस मई तक यहाँ पे आवेदन की तिथि है। इसके अलावा अगर बात की जाए एप्लीकेशन फीस सबमिशन की लास्ट डेट क्या है तो वो आपकी तेईस मई रहने वाली है। रजिस्ट्रेशन जो आपका है उसकी लास्ट डेट रहेगी बाईस मई। इसके अलावा जो आपका फाइनल सबमिशन है एप्लीकेशन फॉर्म का वो आप कर सकते हैं छब्बीस मई तक। इसके अलावा जो आपका एडमिट कार्ड है वो कब आ जाएंगे, दस जून को आपका एडमिट कार्ड आ जाएंगे। और जो एंट्रेंस एग्जाम होगा इसमें वो कब होगा आपका, third week of June. जून के तीसरे सप्ताह में आपका यहाँ पे एंट्रेंस एग्जाम होना है और एंट्रेंस का जो रिजल्ट है वो लास्ट वीक ऑफ जून आ जाएगा। काउंसलिंग आपकी फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई यहाँ पे होनी है। एप्लीकेशन फीस की अगर बात की जाए तो एप्लीकेशन फीस जो आपकी है, जो MSc Agriculture वाला कोर्स है इसमें अगर आपको एडमिशन लेना है तो यहाँ पे आपका जनरल और ओबीसी के लिए और अदर स्टेट वालों के लिए बारह सौ रुपये एप्लीकेशन फीस रहने वाली है। जो आपका एससी और एसटी वाले हैं इनके लिए आठ सौ रुपये एप्लीकेशन फीस रहने वाली है। गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, काफ़ी अच्छी यूनिवर्सिटी है, गोरखपुर इसका लोकेशन है, तो आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। अच्छी यूनिवर्सिटी है और नैक से इसको ए प्लस प्लस ग्रेड भी मिला है। इसके बाद यहाँ पे आपका कुछ इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं, इनको आप पढ़ लीजिएगा, इनको मैं स्किप करूंगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं कि आपका यहाँ पे कितनी क्या सीट वगैरह अवेलेबल है, इसके बारे में एक बार देख लेते हैं।
तो अगर बात की जाए रिजर्वेशन की, तो रिजर्वेशन जो आपका जो उत्तर प्रदेश वाले हैं केवल उन्हीं को मिलेगा। अगर आप यूपी से बिलोंग करते हो और आप शेड्यूल कास्ट से हो तो आपको मिलेगा 21% का रिजर्वेशन। शेड्यूल ट्राइब को आपका 2% का है और ओबीसी वालों को 27% का यहाँ पर रिजर्वेशन मिलेगा। अदर स्टेट वालों को और जनरल वालों को, ईडब्ल्यूएस वालों को यहाँ पर रिजर्वेशन नहीं मिलेगा। और यहाँ पे ईडब्ल्यूएस के लिए भी है, लेकिन जो आपके जनरल वाले हैं और अदर स्टेट वाले हैं इनके लिए नहीं है, तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद यहाँ पे हॉरिजॉन्टल दिया हुआ है, इसको आप देख सकते हैं। जो आपका पीएच वाले हैं, फ्रीडम फाइटर वगैरह हैं, आर्मी वाले हैं, इनके लिए यहाँ पे दिया हुआ है, इसको आप पढ़ लीजिएगा। इसको मैं स्किप करूँगा क्योंकि ये आपका उतना इम्पोर्टेंट नहीं है। यहाँ पे आपका weightage of joint entrance test के बारे में इंफॉर्मेशन दी हुई है, तो इसको भी आप पढ़ लीजिएगा एक बार। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं और आपका आप देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए दिया हुआ आपका एलिजिबिलिटी के बारे में कि कौन कौन से कैंडिडेट किसमें आपका आवेदन कर सकते हैं। तो एलिजिबिलिटी की अगर बात की जाए तो यहाँ अगर मान लो आपको एमएससी होम साइंस करना है, अगर आप होम साइंस से करना चाहते हो या चाहती हो तो आपको बेसिकली जो है बीएससी होम साइंस होना चाहिए आपके पास, 3 ईयर का जो कोर्स होता है, या जो आपका आईसीआर से 4 ईयर का होता है होम साइंस, वो आपके पास होना चाहिए, जिसमें आपका ग्रेजुएशन में 45% मार्क्स जनरल को चाहिए होगा और ओबीसी वालों को चाहिए होगा 40% मार्क्स। सॉरी, जो आपके 45% मार्क्स का क्राइटेरिया है वो जनरल और, और ओबीसी के लिए है, और जो आपका 40% मार्क्स का क्राइटेरिया है वो एससी और एसटी के लिए है होम साइंस में एडमिशन पाने के लिए। इसके बाद नेक्स्ट आपका आ जाता है यहाँ पे एमए होम साइंस। तो एमए इतना इंपॉर्टेंट नहीं रखता है क्योंकि एमए वाला जो आपका रहता है वो अलग है, जो आपका एमएससी होम साइंस है वो आईसीआर से आता है, तो मैंने अब वो आपको बता दिया है, बाकी एमए का आप देख लीजिएगा। फिर आपका आता है एमएससी फूड टेक्नोलॉजी। अगर आपको एमएससी फूड टेक करना है यहाँ से तो आपके पास बीएससी लाइफ साइंस होना चाहिए या आपके पास बीएससी Agriculture होना चाहिए। बीएससी होम साइंस वाले भी कर सकते हैं, बीटेक फूड टेक्नोलॉजी वाले भी कर सकते हैं, आ, और आपके पास ग्रेजुएशन में 45% मार्क्स चाहिए होंगे जनरल और ओबीसी वालों को, एससी और एसटी वालों को 40% मार्क्स यहाँ पे चाहिए होंगे। फिर आपका एमएससी माइक्रोबायोलॉजी के बारे में इंफॉर्मेशन दी हुई है, इसको भी एक बार आप देख लीजिए। BSc in biological science, BSc home science with food and nutrition, अगर आपके पास ये डिग्रियां हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। बाकी जो नंबर का क्राइटेरिया है वो सेम है।
एमएससी इन्वायरमेंटल साइंस की अगर बात की जाए तो यहाँ पे आपके पास जो है, अगर आपके पास लाइफ साइंस में बायोलॉजी में ग्रेजुएशन है आपका, या अगर आपके पास बॉटनी में है, जूलॉजी में है, इंडस्ट्रियल माइक्रोबायोलॉजी में है, माइक्रोबायोलॉजी में है, बायोटेक में है, तो आप यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। एमएससी एक्वाकल्चर की अगर बात की जाए तो यहाँ पे देखिए आपका दिया हुआ है लाइफ साइंस में आपने अपना ग्रेजुएशन कर रखा हो। यहाँ पे इसका जो क्राइटेरिया है थोड़ा मुझे समझ में नहीं आ रहा है, थोड़ा समझ से बाहर है मेरी, क्योंकि आपका जो एक्वाकल्चर होता है बेसिकली ये फिशरीज साइंस में आता है और इन्होंने जो है B F S C bachelor of fisheries science को एलिजिबल नहीं किया है, लाइफ साइंस वालों को मांग रहे हैं। तो इसका जो क्राइटेरिया है, अगर आपको अप्लाई करना है एक्वाकल्चर से तो एक बार आप चेक कर लीजिएगा, या आप जा कर के इसकी वेबसाइट पे इनके जो हेल्पलाइन नंबर है उस पर कॉल कीजिएगा। अगर आप होम फिशरीज साइंस से हैं तो एक बार कॉल कर लीजिएगा इनको, क्योंकि आपका एमएससी एक्वाकल्चर के लिए फिशरीज साइंस वाले एलिजिबल रहते हैं, लेकिन यहाँ पे आपका इन्होंने लाइफ साइंस लिख रखा है, यानी कि आपका जूलॉजी वाले जो हैं वो एलिजिबल किए हैं इन्होंने। इसके बाद नेक्स्ट आपका आता है एमएससी बायोटेक्नोलॉजी। इसका यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर आपके पास जो है साइंस में, मेडिसिन में, अप्लाइड मेडिकल साइंस में, हेल्थ में, एलाइड हेल्थ में, एग्रीकल्चर में, फूड साइंस में, बायो साइंस में अगर आपके पास यूजी की डिग्री है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। नेक्स्ट आपका आ जाता है मोस्ट इंपॉर्टेंट एमएससी एग्रीकल्चर। इसमें आपका अप्लाई करने के लिए अगर आपको एमएससी एजी करना है तो आपके पास बीएससी एग्रीकल्चर होना चाहिए, 45% marks for general and OBC and 40% marks for SC and ST। अगर आपको एमएससी हॉर्टिकल्चर करना है तो आपके पास बीएससी एजी या बीएससी हॉर्टिकल्चर वाले भी यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। बाकी ये आपका एलिजिबिलिटी हो गई, इसको आप पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे कि आपका यहाँ पे कितनी सीट्स अवेलेबल हैं। तो सीट्स की अगर बात की जाए, चलिए बात कर लेते हैं सीट्स के बारे में। ये यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर बात की जाए सीट्स के बारे में तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो आपका एमएससी इन्वायरमेंटल साइंस है यहाँ पे आपकी 50 सीट अवेलेबल हैं। एमएससी बायोटेक में आपकी 22 सीट अवेलेबल है। एमएससी माइक्रोबायोलॉजी में आपकी 24 सीट अवेलेबल है। एमएससी होम साइंस में आपका 24 सीट अवेलेबल है। इसके अलावा जो Food Technology वाले हैं उनकी अगर बात की जाए तो फूड टेक के लिए जो सीट्स अवेलेबल हैं वो मैं अभी आपको आगे दिखाता हूँ।
हम्म पहले बात कर लेते हैं MSc Agriculture के लिए। तो यहाँ पे आपका मेन कैंपस में 55 सीट अवेलेबल हैं। जो 44 सीट है ये आपकी जो है सेल्फ फाइनेंस सीट रहेंगी। सेल्फ फाइनेंस सीट यानी कि आप जो है जो इसके कैंपस के अलावा जो अदर कॉलेज हैं जहाँ से आपका इसका एफिलिएशन है वहाँ पे आपका एडमिशन हो सकता है इन 144 सीटों पर। तो कुल यहाँ पे आपकी मेन कैंपस में 55 सीट अवेलेबल है MSc Agriculture के लिए। एमएससी एक्वाकल्चर में आपकी जो है 50 सीट अवेलेबल हैं। इसके अलावा एमएससी फूड टेक में आपकी 33 सीट यहाँ पर अवेलेबल हैं। जितने भी आपके एलाइड कोर्सेज हैं Agriculture के और जो MSc Agriculture है उसके बारे में मैंने आपको इन्फॉर्मेशन यहाँ पे बता दी है। बाकी एडमिशन प्रोसेस तो मैं आपको बता चुका हूँ। यहाँ पे आपका एंट्रेंस एग्जाम वगैरह होता है और एग्जाम की डेट वगैरह भी इसमें लिखी हुई है। बाकी जो और इन्फॉर्मेशन है इसको आप पढ़ लीजिएगा इस नोटिफिकेशन से। एक्चुअली पीडीएफ उतना क्लियर नहीं है, इसमें इन्फॉर्मेशन जो है इनकम्प्लीट दी हुई है। जो सिलेबस वगैरह है और जो एग्ज़ाम पैटर्न वगैरह है उसके बारे में कुछ ज़्यादा इन्फॉर्मेशन यहाँ पे नहीं दी हुई है, तो वो मैं आपको बता चुका हूँ। आपका जैसे भी आप मान लो आप अप्लाई करते हैं MSc Agriculture के लिए तो आपके 100 क्वेश्चन जो आएंगे वो Agriculture से आएंगे। 100 क्वेश्चन का आपका पेपर होगा और पेपर देने के बाद आपका रैंक बनेगा, फिर आपका जो है काउंसलिंग होगी और फिर आपका यहाँ पे एडमिशन होगा। तो ये आपका इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन हो गई। अगर आपके मन में कोई डाउट है, कोई क्वेरी है तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं, मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। इसके अलावा कमेंट बॉक्स में अपनी क्वेरीज आप पूछ सकते हैं, आपके सारे डाउट सॉल्व कर दिए जाएंगे, आपकी सारी क्वेरीज का आंसर कर दिया जाएगा। तो ये थी इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।